हेलो एवरीवन, आप लोग के सामने एक न्यू टॉपिक आज लेके आया हूँ जो कि है साइबर लॉ के ऊपर है। यहाँ पर आज बात करेंगे कि identity theft और चलिए स्टार्ट करते देखते हैं इसमें क्या क्या है। पहले तो हम लोग आज जानेंगे कि जो एथिकल लॉ है इसके बाद पहले तो मैंने वीडियो बना चुका हूँ इसके इसके रिगार्डिंग। आज हम लोग बात करेंगे identity theft क्या होती है, unique ids क्या होती है और bio-metrics क्या होती है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे ब्रीफली। पहला तो होते हैं identity theft. Identity theft का मतलब आप लोग शायद जानते होंगे कि identity theft होता क्या है। Identity theft में देखिए आपका पहला तो जो पर्सनल डेटा है उस चीज़ को चुराया जाता है। जैसे कि आप सोशल मीडिया में आप लोग फेसबुक यूज़ करते हैं, फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया या फिर कोई भी लिंक्डइन हो गया, कोई भी सोशल मीडिया में जैसे आप लोग का खुद का एक अपना खुद का पर्सनल एक आईडी होता है जिस नाम से बना हुआ होता है, उसमें जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाता है या फिर देते हैं, अगर वही जो भी इंफॉर्मेशन है, फ़ोन नंबर हो गया जैसे कि आपका आपका खुद का नेम हो गया, आपका फ़ोटोज़ हो गया, ये सारी चीज़ें अगर अगर रहती है तो फिर इस चीज़ को अगर कोई चोरी कर लेता है तो इसे identity theft में बोला जाता है। देखिए आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि identity theft is when someone stealing your personal information and use it without your permission. इसका मतलब क्या है कि अगर आपका परमिशन नहीं है और वो इंसान अगर बिना किसी परमिशन के अगर आपका कोई भी इंफॉर्मेशन अगर वो यूज़ में लेता है तो वो चोरी कहलाता है। तो ये चीज़ साइबर इशू में आती है। तो ये आप चीज़ समझ रहे हैं। तो ये इसका जो तरीका होता है वो बहुत सारा तरीका होता है चोरी करने का कि जिससे यहाँ पर चोरी होती है और चोरी किया जाता है इससे। यहाँ पर आप ये भी देख जान सकते हैं कि identity theft कब कब होता है। जैसे कि आपका कोई मोबाइल का, आपका जैसे क्रेडिट कार्ड हो गया या फिर आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है जैसे आधार कार्ड का इन्फॉर्मेशन हो गया, वैसे ही सारे ये सारे जो इन्फॉर्मेशन हो गए जैसे कि आपका फेसबुक आईडी हो गया, मैंने बताया इससे पहले ही कि जो भी आपका पर्सनल डेटा है जैसे आपका खुद का फ़ोटो हो गया, आपके जितने भी बैंक अकाउंट हो गए या फिर कहीं भी दिया हुआ है, अगर वो चीज़ लीक हो जाते है तो वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है, ये सारी चीज़ें एक फ्रॉड में आती है जो कि वो लोग ये जो आपकी इन्फॉर्मेशन है ये कहाँ शेयर हो जाते हैं, ये डार्क वेब में शेयर होते हैं। और डार्क वेब में शेयर होने के बाद क्या क्या इश्यूज आती है। पहला तो आपका क्रेडिट कार्ड में प्रॉब्लम आती है, जहाँ पर वो क्रेडिट कार्ड से चोरी कर लेते हैं, पैसा निकाल लेते हैं, या फिर आपके एटीएम कार्ड से पैसा निकाल लेते हैं। तो ये आइडेंटिटी, अगर आपका आइडेंटिटी जो भी है और इन्फॉर्मेशन जो भी है आपका, तो ये इन्फॉर्मेशन कोई चुरा ले तो फिर ये चीज़ पॉसिबल है कि आपका आ, कोई भी अकाउंट को हैक कर लिया जा सकता है या फिर आपका जो बैंक अकाउंट में जो भी पैसा है वो चीज़ निकाल लिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें identity theft के अंदर में आती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट क्या है, पहले यूनिक आईडी।
यूनिक आईडी क्या होता है आप लोग जानते ही होंगे। यूनिक आईडी जैसे कि कोई भी चीज़ का खुद का एक यूनिक आईडी होती है, जैसे कि जिससे कि हम लोग पहचानते हैं उसे। जैसे आप यहाँ पर एक इसमें आप देख सकते हैं कि इस पिक्चर में जहाँ पर आपका यूनिक आईडी इससे कहते हैं, क्योंकि जिससे हम लोग उस चीज़ को जानते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए आपका नाम राम है, तो आप जो इंसान है उस इंसान का जो नाम है उस नाम वो यूनिक है कि आपका ही नाम है, तो इससे आप ही को जानेगा कि आप कौन है। तो वैसे ही कोई भी चीज़ का पर्टिकुलर कोई भी चीज़ को हम लोग अगर जानना है या फिर उसके बारे में हम लोग जानते हैं तो उसका एक पर्टिकुलर एक खुद का एक इन्फॉर्मेशन होता है। तो वो किससे होता है? वो उसकी यूनिक आईडी से होता है। जैसे कि आपका आधार नंबर, आपका एग्जांपल ले लेता हूँ, तो आपका जो आधार नंबर है वो ऑल ओवर इंडिया में या फिर ऑल ओवर वर्ल्ड में आप ही का नंबर है और किसी का नंबर नहीं हो सकता है, तो इसीलिए वो क्या हो गया, यूनिक आईडी हो गया। इसके बाद आप इस नेक्स्ट जो आप जो इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, जैसे कि सिटीजन आईडी, ये भी एक आपका यूनिक आईडी इसे कहते हैं। इसी से हम लोग समझ सकते हैं कि यूनिक आईडीज क्या होती है। ठीक है, इसका इसको कैसे हम लोग जानेंगे कि अगर कोई भी चीज़ या फिर कोई भी डेटा वहाँ पर दिया हुआ है, कोई भी सेट ऑफ ऑब्जेक्ट अगर दिया हुआ है, उस चीज़ को हम लोग कैसे जानते हैं, उसका एक आइडेंटिफायर होता है जिससे कि हम लोग जानते हैं कि वो चीज़ एटमिक है। मतलब कि एटमिक का मतलब होता है वो सिंगल है, कि वो सारे चीज़ों पे जो भी लिखा हुआ है उस चीज़ों में वो अलग है। जैसे कि हम लोग जैसे यहाँ देख सकते हैं कि टाइप दिया हुआ है या फिर जैसे रोल नंबर दिया हुआ है, नेम दिया हुआ है, बैच दिया हुआ है, फ़ोन नंबर दिया हुआ है, सिटीजन आईडी दिया हुआ है। तो इसमें से इन सारे चीज़ों में जो सबसे यूनिक चीज़ें होगा जो कभी मैच नहीं कर सकती, अगर रोल नंबर मैच कर सकती है, अगर क्लासेस होने, अगर दो क्लासेस है तो वन टू थ्री करके अगर एक क्लासेस में होंगे तो दूसरे क्लासेस में भी हो सकते हैं। तो वैसे ही लेकिन अगर सिटीज़न आईडी होगा तो वो तो एक ही कंट्री का मतलब वो सिटीज़न है, तो फिर उसका जो आईडी आईडी जो होगा वो सेम नहीं होगा, वो डिफरेंट डिफरेंट होगा। तो इसीलिए जो सिटीज़न आईडी है वो क्या हो गया आपका यूनिक की, तो इसे ही यूनिक आईडी बोलते हैं कि कोई भी इंसान का जो भी एक नंबर होता है या फिर पर्टिकुलर कोई भी अगर ऑब्जेक्ट है उस चीज़ को हम लोग स्पेसिफाई कर रहे हैं तो उसका एक पर्टिकुलरली यूनिक नंबर होता है, उस नंबर से हम लोग इसे जानते हैं कि वो क्या है, तो उससे ही उसी को यूनिक आईडी बोलते हैं, जो कि एटॉमिक होता है। उसे कंप्यूटर की भाषा में हम लोग एटॉमिक टाइप बोल सकते हैं, डेटा टाइप बोल सकते हैं उसे, जो कि जनरल से जल जनरल डेटा टाइप से वो अलग बनाता है उसे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ के आप पहला चीज़ अब ये देख रहे हैं कि ये क्या है, ये इसे what is biometrics. Biometrics से आप लोग यहाँ से फोटो में आप देख सकते हैं कि बायोमेट्रिक में पहला तो ये जैसे उंगली का जो यहाँ पर इम्प्रेशन होता है कि हम लोग जैसे हम लोग जानते हैं कि आधार कार्ड जो लोग बनाए हैं अपना फिंगरप्रिंट देने के बाद उन लोग का बना होगा, तो उसे ही बायोमेट्रिक बोलते हैं, जिससे कि हमारे जो आ, कोई एक इंसान है वो इंसान अपना खुद का जैसे आँख से अगर उसे पहचाना जाए या फिर स्कैन करके रखा जाए या फिर अपने हाथ का जो फिंगरप्रिंट है उसे अगर रखा जाए तो उसे ही क्या कहते हैं, bio-metrics में वो सारी चीज़ें आती है। अगर अगर आपका जैसे मोबाइल में अभी तो आ गया होगा, जितने भी लेटेस्ट एंड्रॉयड फ़ोन है ये सारे में देखिएगा फेस रिकॉग्निशन एक सिस्टम दिया हुआ है, जहाँ पर आपका जब तक फेस वो नहीं देखेगा तब तक वो चलेगा नहीं, आपका मोबाइल ओपन नहीं होगा। ये भी एक तरह का बायोमेट्रिक ही है। तो बायोमेट्रिक से आप समझ सकते हैं कि कोई एक इंसान का जितने भी टाइप की जो फिजिकल बॉडी से जिससे हम लोग उस चीज़ को पहचान सकते हैं उसे bio-metrics में वो आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर फेस रिकॉग्निशन हो गया, वॉइस रिकॉग्निशन हो गया, क्योंकि हर एक इंसान का ये जो फेस जो होता है वो अलग होता है, या फिर अगर जो वॉइस होता है वो डिफरेंट होता है। जैसे मैं बोल रहा हूँ तो ये मैं जो बोल रहा हूँ ये मेरे तरीके से या फिर मेरा जो वॉइस है वो दूसरा कोई निकाल नहीं सकता है, क्योंकि थोड़ी बहुत भी हो सकता है कि वो डिफरेंट होगा। तो वैसे ही क्या होता है कि ये जो डिफ्रेंशिएट जो होता है, ये डिफ्रेंशिएट कैसे होता है कि ये bio-metrics के ज़रिए डिफ्रेंशिएट होता है। ये मशीन क्या करती है, हर एक इंसान की जो वॉइस है उस चीज़ को वो समझ सकती है या फिर पहचान सकती है। ये नहीं कि अब मेरा जो साउंड है या फिर मेरा जो वॉइस है या दूसरे कोई अगर मेरे अगर कॉपी करता है वो सेम वॉइस निकाल लेगा, ये कम्प्लीटली कॉपी कर सकता है बट वो सारा चीज़ कॉपी नहीं कर सकता। तो इसीलिए ये bio-metrics के अंदर आता है। तो ये बहुत ज़्यादा क्या होता है, सिक्योर होता है। इसके बाद आती है आइडेंटिफिकेशन, रिकॉग्निशन और बायोमेट्रिक सेट। ये चीज़ आप देख सकते हैं कि कैसे कंप्यूटर इस चीज़ को यूज़ करती है। कंप्यूटर पहले क्या करती है, आइडेंटिफाई करती है कि क्या है नहीं है, उस चीज़ को पहले आइडेंटिफाई करती है। सेकंड में उसको पहचानती कि कैसे वो कौन है, उस चीज़ को पहले से वो डेटाबेस में उसका रहता है कि ये इन सारे चीज़ों का पहले से ही फिंगरप्रिंट लेके रखा जाता है, तो उस चीज़ से वो क्या करती है, उससे पहचान करता है। उसके बाद आती है बायोमेट्रिक सेट। बायोमेट्रिक सेट में क्या होता है, एक इंसान का हर एक बॉडी पार्ट्स या फिर कोई भी ऐसा पार्ट्स जिसमें उसका पहले से ही निशान है, तो वो चीज़ समझ कौन समझ सकता है, कंप्यूटर। तो कंप्यूटर इसका कॉपी नहीं हो सकता है। कोई भी इंसान का कुछ भी अगर हाथ हो या फिर फिंगरप्रिंट हो या फिर आँख हो या फिर उसका जो फेस हो या फिर उसका वॉइस हो, एज it is same किसी से भी नहीं मिलेगा, वो अलग ही होता है। तो इसीलिए ये डिफरेंट होता है और ये बहुत ज़्यादा सिक्योर होता है bio-metrics. तो अभी के टाइम में देखिएगा, स्कूल हो, कहीं पर भी अटेंडेंस करना हो, कहीं पर भी कुछ भी करना हो, तो bio-metrics अभी जो लाया गया है ये कॉन्सेप्ट, ये बहुत ही सिक्योर है और ये बहुत ज़्यादा जहाँ पर मतलब लोग क्या नहीं कर सकते, चोरी नहीं कर सकते या फिर धोखाधड़ी नहीं कर सकते। तो अभी जो बैंकिंग सिस्टम में भी ये चीज़ लाया गया है bio-metrics को, तो ये चीज़ आप समझ सकते हैं कि क्यों ये इतना इम्पोर्टेंट है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बायोमेट्रिक एक मेजरमेंट है और एक स्टैटिस्टिकल एनालिसिस इससे हम लोग कर सकते हैं कि यूनिक फिजिकल जो एक बिहेवियर और या फिर एक कैरेक्टर होता है वो हर एक इंसान का डिफरेंट डिफरेंट होता है, जो कि एक इंसान का सेम नहीं हो सकता। जिस चीज़ जिस चीज़ को कंप्यूटर क्या करता है, एनालाइज करता है, एनालाइज करके वो आइडेंटिफाई करता है कि वो इंसान वो वही वो इंसान है या फिर वो डिफरेंट है। तो इस चीज़ से क्या होता है कि सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और ये जो बायोमेट्रिक जो वर्ड आया है, ये कहाँ की वर्ड है? ये आपकी ग्रीक से लिया गया है। इसका मन मीनिंग होता है लाइफ और a metric meaning measure. Bio bio का मीनिंग होता है लाइफ, जो कि उसका बायो का मतलब होता है जीवन, और मैट्रिक का मतलब होता है कि मेजर, कि उससे हम लोग क्या करते हैं, उसको मापते हैं या फिर हमने उसे जांचते हैं। तो ये चीज़ हो गया, आप, आप समझ रहे होंगे। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कैसे ये काम करता है, bio-metrics कैसे काम करता है ये देखिए आप यहाँ पर देखिए कि पहले हम लोग क्या करते हैं, bio-metrics में रिकॉग्नाइज करते हैं, जैसे कि हो गया यूज़र इंटरफेस। यूज़र इंटरफेस में क्या क्या चीज़ आती है, जैसे हो गया फिंगरप्रिंट हो गया या फिर फेस रिकॉग्निशन हो गया। फेस मतलब आपका शकल से जो जो चीज़ मतलब पहचाना जाता है, जहाँ पर दिया हुआ रहता है, जैसे आप मोबाइल में अभी के टाइम में दिया जाता है, एंड्रॉयड फ़ोन में, तो वहाँ पर क्या करती है, पहले यहाँ पर चेक करेगी कि आ, उसके बाद वो कंप्यूटर क्या करेगा, फेच करेगा आपका जो नेम है और आपने जो फेस या फिर जो भी अपना फिंगरप्रिंट दिया उसको पहले वो फेच करेगा। फिर क्या करेगा, उस चीज़ को डेटाबेस से वो आइडेंटिफाई करेगा जो उसमें पहले से रखा हुआ है, जो आपका bio-metrics में बायो जितने भी आपका फिंगरप्रिंट हो गया या फिर फेस रिकॉग्निशन हो गया या फिर जो आपका फेस है उसको पहले से जो स्टोर करके रखा है उससे क्या करेगा, मैच करेगा, क्लेम करेगा आइडेंटिटी। आइडेंटिटी मैच करने के बाद क्या करेगा, उसको फेच करेगा उसका जो जितने भी उसका इंफॉर्मेशन है। उसके बाद क्या करेगा, वो एक मैचर होता है जो कि मैच करेगा। अगर वो मैच करता है, अगर आपका आपका जो शकल है, अगर जो आपका ओरिजिनल शकल है, अगर जो रखा हुआ है जिस इंसान का वो जो ऑलरेडी डेटा रखा हुआ है डेटाबेस में, अगर उससे मैच करता है तभी वो आपको सारा इन्फॉर्मेशन खोल के दिखाएगा, अदरवाइज नहीं दिखाएगा। तो इससे आप समझ सकते हैं कि बायोमेट्रिक बहुत ज़्यादा अभी के टाइम में इम्पॉर्टेंट है और ये बहुत ज़्यादा सिक्योर है। होप होप सो आप लोग को ये चीज़ क्लियर हुआ है कि bio-metrics क्या है, unique ids क्या है और आइडेंटिकल जो थेफ्ट होती है वो क्या चीज़ है। Thank you all of you. Please अगर आपको अच्छा लगा है तो subscribe और Like ज़रूर कीजिएगा।